डियर स्टूडेंट, अब तक हम लोगों ने हर टाइप का Numerical कवर कर लिया है डैम्ड फ्री वाइब्रेटरी सिस्टम का, जिसमें हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ मोशन का Numerical था, जिसमें number of amplitude percentage wise decrease हो रहा है हर साइकिल में। ये कब केस आएगा? जब आपका सिस्टम अंडर डैम्ड होगा, क्योंकि ओवर और क्रिटिकल डैम्ड सिस्टम में तो ये होता ही नहीं है। तो अंडर डैम्ड सिस्टम के केस में एम्पलीट्यूड का रेशियो जो डिक्रीज हो रहा है वो कितने साइकिल के बाद डिक्रीज हो रहा है, या तीन साइकिल के बाद कितना हो रहा है, या कितना परसेंटेज रिड्यूस हो रहा है, ये सब देखा। अब एक प्रॉब्लम कभी-कभी ये होता है कि हम लोगों ने जो थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा था spring in series and parallel, तो आज एक प्रॉब्लम हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर स्प्रिंग और डैम्पर सीरीज में है तो हमें उसे डील कैसे करना है। तो particular problem depends on the spring in series and parallel. Problem is a mass of 10 kg is kept on two slabs of isolator placed one over the other. One of the isolator is of rubber having a stiffness of 3 kilonewton per meter and damping coefficient of 100 newton per second, 100 newton second per meter. ठीक है, तो एक डैम्पर उसने बोल दिया है कि वो रबर का है जिसकी स्टिफनेस 3 किलो न्यूटन पर मीटर है और उसका damping कोफिशिएंट कितना है, 100 न्यूटन सेकेंड पर मीटर। ठीक है, नाउ आप सेकंड केस में देखें, वाइल द अदर आइसोलेटर दो है, इज ऑफ फेल्ट जो कि एक मटेरियल है विद स्टिफनेस, इसकी स्टिफनेस कितनी दी है 12 kilo newton per metre and damping coefficient of 300 newton second per metre. तो अब यहां पर मुझे समझ में आ गया दो अलग-अलग तरीके का कंपोनेंट यूज किया है जिसकी स्टिफनेस यानी दो स्प्रिंग दो damper, spring damper spring damper. ठीक है, इस कॉम्बिनेशन में उनकी वैल्यूज दी है। If the system is set in motion in vertical direction, determine the damped and undamped natural frequency of the system. तो सबसे पहले मैं गिवन डेटा से डील कर लेता हूं, उसके बाद अपन इसको सॉल्व करेंगे। तो Numerical, ठीक है, गिवन डेटा आपको दो मटेरियल दिया हुआ है, एक दिया है रबर जिसकी स्टिफनेस, अगर मैं बात करूं रबर, रबर के केस में स्टिफनेस दी हुई है आपकी 3 किलो न्यूटन पर मीटर और damping कोफिशिएंट दिया हुआ है आपका that is 100 newton second per metre. ठीक है, दूसरा फेल्ट, फेल्ट के केस में के की वैल्यू दी हुई है आपकी 12 kilo newton per metre and C की वैल्यू दी है आपकी that is 300 newton second per metre. तो these are the given data. पूछ क्या रहा है, if the system is set in the motion in the vertical direction, determine damped and undamped natural frequency. Damped natural frequency omega, undamped natural frequency क्या होता है, अभी मैं उसको ओमेगा एन लिख रहा हूं, ठीक है। यहां दो ऐसी टर्मिनोलॉजीज यूज की गई हैं जिसको समझने की जरूरत है। उसने बोल दिया है प्रॉब्लम में कि वर्टिकल डायरेक्शन में मोशन, बहुत अच्छी बात। दूसरा बोला है अनडैम्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ठीक है, अनडैम्ड फ्रीक्वेंसी। तो अनडैम्ड फ्रीक्वेंसी जब कोई डैम्पर नहीं है, अगर डैम्पर नहीं है तो वो क्या हो जाएगी, नेचुरल फ्रीक्वेंसी, यानी एक स्प्रिंग मास सिस्टम है, क्योंकि फोर्स की हम बात ही नहीं कर रहे। और डैम्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी, तो ये दो टर्म हमें फाइंड करनी है, ये हमें डेटा दिया हुआ है। वर्टिकल डायरेक्शन तो हमने देखा था बाय डेफिनेशन ऑफ Vibration में, मैंने जब रोड मैप ऑफ Vibration पढ़ाया था तो डिग्री ऑफ फ्रीडम बोला था। तो इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम में डिटेल में हमने समझा है कि वर्टिकल डायरेक्शन यानी बोल रहा है single degree of freedom system. For example this is a spring and mass system, मैंने इस डायरेक्शन में इसको मोशन दे दिया, इस पर्टिकुलर को फिक्स किया, छोड़। ये जो Vibration एग्जीक्यूट हो रहे हैं इसी को मैं क्या बोल रहा हूं, इसी को मैं बोल रहा हूं जो कि फ्री Vibration, ठीक है। किस डायरेक्शन में मोशन दे रहा हूं, वर्टिकल मोशन। तो ये सेल्फ अंडरस्टूड है कि ये जो स्प्रिंग और मास सिस्टम है वो ऐसे नहीं घूमेगा, ठीक है, ना ही वो ऐसे घूमे, ना ही वो ऐसे जाए, ठीक है। तो ये मुझे समझना है कि जब इस पर्टिकुलर लिंक की मैं डायरेक्शन की बात कर रहा था तो तीन डायरेक्शन में ट्रांसलेशन था, एक्स में ट्रांसलेशन, वाई में ट्रांसलेशन, जेड में ट्रांसलेशन, तीन में रोटेशन था, एक्स में रोटेशन, वाई में रोटेशन, जेड में रोटेशन, तो छह डिग्री ऑफ फ्रीडम सिस्टम है। बट मैं single degree of freedom system पढ़ रहा हूँ, single degree of freedom system में सेल्फ अंडरस्टूड है कि अदर डायरेक्शन की कंस्ट्रेंट हम लोगों ने ब्लॉक करके रखे हुए। तो ये जो स्प्रिंग और मास सिस्टम है, ये स्प्रिंग और मास सिस्टम है, ये सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन में मूव करेगा, ठीक है। बट ये लैंग्वेज के टर्म में दे दिया, तो इसमें कंफ्यूज ना हो कि सिर्फ सिंगल डायरेक्शन में जा रहा है, single degree of freedom system है जिसकी Vibration निकालना है। डैम्पर लगा है यानी डैम्ड Vibration, नहीं लगा है तो अनडैम्ड Vibration, जिसकी नेचुरल फ्रीक्वेंसी की बात नहीं। अब केस वन रबर को मैं बोल देता हूं वन, तो के वन सी वन हो गया, और फेल्ट को बोल देता हूं टू, तो के टू सी टू हो सकता है, ठीक है। सिस्टम में जो हम लोगों ने देखा है वो देखा है कि सीरीज में ये लोग कनेक्ट है, एक के बाद एक। सीरीज और पैरेलल का केस जब मैंने देखा था तो मैंने उसी वक्त आपको एक्सप्लेन किया था कि जब भी कोई सिस्टम अगर एक एंड और दूसरा एंड कनेक्ट है लाइक that, तो ये केस होता है सीरीज का। तो मान लो ये रबर हो गया, उसके बाद फेल्ट हो गया, जो भी मशीन इस पे लगी हुई है, ये डैम्पर हो गया, ये सेकंड डैम्पर हो गया, और इससे कनेक्टेड है आपका मास। ठीक है, जब एंड टू एंड कनेक्शन होगा तो ये कौन सा कनेक्शन कहलाएगा? Series connection. This is K1, this is K2, this is C1, this is C2 and this is your mass. So spring is connected into series and mass. ठीक है, मास की वैल्यू 10 दी हुई है, यहां पर गिवन डेटा में हम लिख लेते हैं मास की वैल्यू 10 केजी दी हुई है। अब मैं चलूं तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसको कन्वर्ट करूंगा मैं एक इक्विवेलेंट स्प्रिंग और मास डैम्पर सिस्टम में। ठीक है, तो इसको मैं बोल रहा हूं के इक्विवेलेंट और इसको मैं बोल रहा हूं सी इक्विवेलेंट और इससे कनेक्टेड है अपना मास। ठीक है, तो ये इक्विवेलेंट, तो अब अगर मैं इक्विवेलेंट निकाल लूंगा तो मेरा काम आसान, क्योंकि मुझे ओमेगा डी निकालनी है एंड then omega N निकालना है। तो K equivalent when spring in series, spring in series यानी वन अपॉन में के इक्विवेलेंट इक्वल्स टू वन अपॉन में के वन प्लस वन अपॉन में के टू। बहुत सिंपल है, वन अपॉन में K equivalent equals to one upon में के वन प्लस वन अपॉन में के टू। तो यहां से ये हो गया वन अपॉन में K equivalent equals to one upon में के वन की वैल्यू कितनी है, थ्री। बट ध्यान रखिए जब भी किलो होता है तो हम कन्वर्ट कर लेते हैं इसको थाउजेंड में, तो ये थ्री किलो न्यूटन पर मीटर, क्योंकि जो मैं फ्रीक्वेंसी में वैल्यू पुट कर रहा हूं, जैसे यहां पर आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी में वैल्यू पुट करनी है तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी में जब के की वैल्यू पुट करेंगे तो वो सिर्फ न्यूटन में पुट करनी है, तो ये हो जाएगा आपका। तो हमने देखा है कि जब भी नेचुरल फ्रीक्वेंसी में मुझे वैल्यू पुट करनी है तो मैं आ, क्योंकि ये अंडर रूट के बाय एम है तो under root K by M newton per metre में करनी है, तो ये थ्री हो जाएगा आपका थ्री थाउजेंड, और यहाँ पर इसको भी किलो को कन्वर्ट कर देंगे तो ट्वेल्व इंटू थाउजेंड। तो यहाँ पर देखो one by K equivalent one by three thousand plus one by twelve thousand. ठीक है, तो जब इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा तो यहां से मेरी के इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी टू फोर डबल जीरो न्यूटन पर। ठीक है, सिमिलरली मैं सी इक्विवेलेंट की वैल्यू निकाल लूंगा, तो मेरा सी इक्विवेलेंट यानी डैम्पर in series, तो damper is series 1 by C equivalent equals to 1 by C1 plus 1 by C2। वही सेम चीज, क्योंकि दोनों सेम बिहेव कर रहे हैं, तो C1 की वैल्यू 1 by C equivalent, C1 की वैल्यू कितनी दी हुई है 100, प्लस C2 की कितनी वैल्यू दी हुई है 300। ठीक है, तो जब आपने 1 बाय हंड्रेड और 1 बाय थ्री हंड्रेड इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे, रेशो इसको सी इक्विवेलेंट को ऊपर लेके जाएंगे, तो this is 75 newton second पर। तो मेरी इक्विवेलेंट की वैल्यू निकल गई, के इक्विवेलेंट की वैल्यू निकल गई, सी इक्विवेलेंट की वैल्यू निकल गई, यानी मेरा स्प्रिंग मास सिस्टम अब रेडी है वाइब्रेट होने के लिए। ठीक है, वाइब्रेट होने के लिए डैम्पर है तो मैं क्या निकाल लूं, डैम्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकाल लेता हूं। अगर मैं डैम्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकाल रहा हूं तो that is equals to 1 minus zeta square into omega N. ये मेरे को फॉर्मूला पता है, तो मैं यहां से या पहले, क्योंकि इस पर्टिकुलर फॉर्मूले में मुझे ओमेगा एन निकालनी है और मुझे आ, जो फ्री वाइब्रेशन है उसकी फ्रीक्वेंसी निकालनी, तो मैं ओमेगा एन की वैल्यू निकाल देता हूं, that is under root K by M. तो ओमेगा एन आपको क्या दे देगी, natural frequency of the system, that is equals to, अब यहां पर हमें देखना है कि जो के बाय एम है वो मेरा के बाय एम की जगह अब आप क्या लिखोगे, के इक्विवेलेंट अपॉन में एम, एम तो इक्विवेलेंट आएगा नहीं, एम इज गिवन, तो के इक्विवेलेंट, के इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी है आपकी जो आपने निकाली थी, that is 2400 upon में 10। तो जैसे ही आप इसको सिंप्लीफाइड करेंगे तो ओमेगा एन की वैल्यू आ गई 15.49 रेडियन पर सेकंड। ओमेगा एन निकल गया है, ओमेगा डी जो मुझे फाइंड आउट करना है उसमें से ओमेगा एन निकल गया, क्या बचा अब मेरे को, सिर्फ जीटा बचा हुआ है। तो जीटा निकालने के लिए मेरे पास क्या फार्मूला है, that is जीटा का फार्मूला कितना क्या होता है मेरे पास, सी अपॉन में टू एम ओमेगा एन। तो यहां से मैं सी की वैल्यू, तो सी ना होके अब मेरा क्या हो जाएगा, C equivalent, and C equivalent is your 75 और 2 into mass will be equals to 10 and omega n will be 15.49। तो यहां से मैं जीटा फाइंड आउट करूंगा तो जीटा मेरा आ जाएगा, जब मैं इसको सिंप्लीफाई करूंगा तो 0.24।
Point two four, that is under damp system. Under damp system होंगे तो Vibration होंगे, Vibration होंगे तभी तो मैं damped natural frequency find out कर पाऊंगा। तो डैम्प्ड नेचुरल फ्रीक्वेंसी की केस में मैं omega d is equals to under root one minus zeta is point two four का square into omega n is fifteen point four nine, simple. तो that is omega d equals to fifteen point zero three radian per second. तो जब स्प्रिंग मास सिस्टम था डायरेक्ट में ये फाइंड आउट कर देता था, जितने भी मेरे फॉर्मूले हैं now it converts to equivalent जब spring in series and mass है तो। तो इस टाइप के प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमें प्रॉब्लम की लैंग्वेज को समझना कि वो कहना क्या चाह रहा है। स्प्रिंग में स्प्रिंग इन सीरीज बोलना चाह रहा है, स्प्रिंग इन पैरेलल बोलना चाह रहा है। इस पर्टिकुलर में सीरीज का केस है, सिमिलरली ऐसा ही पैरेलल का केस होता है। तो दिस प्रॉब्लम एंड्स हियर। यहां पर अगर वो डेल निकालना चाहे या और कुछ भी निकलवाना चाहे तो you can calculate from there. Thank you.